हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो में आप जानेंगे कि गर्भावस्था में अंडा खाते समय आपको किन बातों का ख्याल रखना है, अंडा कितना फ़ायदेमंद है और इसके क्या-क्या नुकसान हैं, आपको अंडा किस टाइम खाना है और कौन से टाइम नहीं खाना है, अंडा खाने से पहले आपको किन बातों का ख्याल रखना है, पूरी डिटेल में इस वीडियो में जानकारी आपको मिलने वाली है। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, ठीक है। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा तभी आपको पूरी जानकारी होगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर वीडियो पे आप पहली बार आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपको प्रेगनेंसी टिप्स से रिलेटेड सारी जानकारी आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी, ठीक है। तो चलिए जानते हैं कि गर्भावस्था के दौरान अंडा खाने में किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। देखिए, गर्भावस्था के दौरान महिलाओं को खान पान का खास ख्याल रखना होता है। इस दौरान महिला क्या खाती हैं और इसका सीधा असर उनके गर्भ में पल रहे बच्चे पर पड़ता है। ऐसे में कई फ्रूट्स होते हैं जिन्हें सेहत के लिए अच्छा माना जाता है, लेकिन महिलाओं को सलाह दी जाती है कि इस दौरान इन्हें ना खाएं। लेकिन गर्भावस्था गर्भावस्था में अंडा खाना अच्छा माना जाता है। आज हम गर्भावस्था के दौरान अंडा खाने से पहले होने वाले फ़ायदों के बारे में बताएंगे, ठीक है। देखिए, हेल्पलाइन के मुताबिक अंडे में प्रोटीन के अलावा vitamin B, omega three, copper, magnesium और सेलेनियम जैसे कई पोषक तत्व भी होते हैं। इस वजह से आप गर्भावस्था के दौरान अंडे खाकर आसानी से अपनी सेहत का ख्याल रख सकती हैं। लेकिन गर्भावस्था के दौरान अंडा खाते समय कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है। जैसे कि चलिए आइए जानते हैं कि अंडा खाते समय, जैसे गर्भावस्था के दौरान अंडा खाते समय किन बातों का आपको ख्याल रखना है, ठीक है। प्रेगनेंसी में अंडा खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए? देखिए, यदि आप गर्भावस्था के दौरान अंडे खा रही हैं तो आपको केवल इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि आपके पास अच्छी तरह से पके हुए अंडे या पूरी तरह से पके हुए होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा देखिए, कच्चे अंडे खाने से आपको बचना चाहिए, ठीक है। कच्चे अंडे या फिर अधपके मांस या अंडे खाने से पेट में कुछ परेशानी महसूस हो सकती है या सैल्मोनेला हिप्टिया जैसे संक्रामक हो सकते हैं जो गर्भावस्था के लिए खतरनाक होते हैं। इसलिए गर्भावस्था के दौरान कभी भी कच्चा मांस, अंडा, आप कई तरह के व्यंजन बना सकते हैं, लेकिन गलती से भी कच्चे अंडे का सेवन आपको नहीं करना है, ठीक है। कच्चे अंडा खाने से गर्भपात का भी खतरा बढ़ सकता है, ठीक है। इससे संक्रामक की संभावना भी बढ़ जाती है। देखिए, आपको अंडा जो है घर पर बना हुआ ही खाना है।
गर्भावस्था के दौरान कभी भी बाहर से बने हुए चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए, घर पर बना हुआ ही खाना खाना चाहिए। बाहर बन रहे अंडे खाने से वह भ्रूण और स्वास्थ्य को नुकसान पहुंचा सकता है, ठीक है। और इसलिए घर पर बने हुए अंडे खाने से आप और आपका बच्चा स्वस्थ रहेगा। तो आपको घर के बना हुआ ही अंडा खाना है। अब बात करते हैं कि अंडा खाना किस टाइम है, ठीक है। देखिए, आपको अंडा सुबह के टाइम खाना है। गर्भावस्था के दौरान जितना हो सके नाश्ते में अंडा खाने की कोशिश करें, क्योंकि इस दौरान शरीर में मेटाबॉलिज्म बहुत तेज़ से होता है। इसलिए सुबह के समय अंडा खाने से अपच की समस्या नहीं होती है और यह आपके शरीर के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, ठीक है। तो अंडा का सेवन सीमित मात्रा में करें। गर्भावस्था के दौरान अंडा खाने के फ़ायदे फ़ायदेमंद होता है, लेकिन इसका सेवन सीमित मात्रा में ही करना चाहिए। आप दिन में एक या दो अंडे ले सकते हैं, वो भी पूरी तरह से पके हुए, लेकिन इससे ज़्यादा खाने से बचना चाहिए, ठीक है। ज़्यादा अंडे खाने से आपकी और आपके बच्चे की सेहत पर बुरा असर पड़ सकता है। अंडे खाने से आपको पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लेना चाहिए, ठीक है। अगर आप उबला हुआ अंडा खा रहे हैं, ठीक है, तो वह कम से कम उबला हुआ अंडा, जैसे आ, कम उबला हुआ अंडा नहीं होना चाहिए, उससे कम से कम 10 से 12 मिनट तक आपको अच्छे से उबालना चाहिए, ठीक है। पीला भाग जो होता है फॉर्म हो जाता है, तभी अंडा जो है खाया जाता है। अगर आप तले हुए अंडे खा रही हैं तो उसे भी अच्छी तरह से भून लें दोनों तरफ से, ठीक है, 2-3 मिनट, तो आपको तब खाना है। कच्चे अंडे, मांस मछली का सेवन नहीं करना है, इतना ध्यान रखना है, ठीक है। I hope कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी। वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल रहा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।